आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मक्खन से भी ज़्यादा मुलायम आटे की barfi. आपने ठीक ही सुना, आज हम बनाएंगे आटे की barfi जो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है और कोई कह ही नहीं सकता है कि आपने इसे आटे से बनाया होगा। ये इतनी ज़्यादा यम्मी बनती है। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
Hi everyone, welcome to the channel. मैं हूं Aashi. अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी videos की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
सबसे पहले हमने पैन गरम करने के लिए रख दिया है और इसमें डाल देंगे वन फोर्थ cup घी। तो यहाँ पे एक चौथाई cup घी डाल दें। घी को हम हल्का गर्म होने देंगे। जैसे ही घी हल्का सा गर्म होगा फिर हम इसमें डाल देंगे आटा। थ्री फोर्थ cup हमने लिया है आटा, यानी एक cup से थोड़ा कम हमने आटा लिया है। अभी ये आटा आपको बहुत कम दिखाई दे रहा होगा, लेकिन इसकी जो barfi है या मिठाई है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में बन जाएगी। तो आटे को हम एक मिनट के लिए हल्का सा भूनेंगे। बहुत ज़्यादा हमें आटे को नहीं भूनना है, गैस को लो करके ही आटे को भूनें। फिर हम इसमें दूध डाल देंगे। जैसे ही हल्का सा आटा भुन जाएगा तो इसमें हम डेढ़ cup दूध डालेंगे। वैसे तो हम इसमें ढाई cup दूध डालेंगे, पहले हम इसमें डेढ़ cup ही डालेंगे और बाद में एक cup बाद में डाल देंगे। तो इसे पहले अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो हमने पहले डेढ़ cup दूध डाल दिया, पहले इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं दूध डालने के बाद जैसे ही आप इसे मिलाएंगे तो ये थिक हो जाएगा। तो यहाँ पे ये थिक हो गया है। जब ये अच्छे से यहाँ पे ऐसे थिक हो जाएगा फिर हम इसमें एक cup दूध और डाल देंगे। दूध डाल दिया है तो इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर दें पहले। तो इसके जो लम्स हैं इन्हें हम इस तरह से तोड़ते रहेंगे, ये डिज़ोल्व हो जाएं, इस तरह से आप इन्हें चलाते रहें। और हमने टोटल इसमें ढाई cup दूध डाल दिया है और दूध डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं ढाई cup दूध डालने के बाद जो आटा है वो इतना अच्छे से फूल गया है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा cup milk powder. तो जो बच्चों वाला पाउडर आता है ना वही यूज़ करना है, डेयरी वाइटनर नहीं डालना है, milk powder डालना है। Milk powder डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और milk powder से इस मिठाई का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। Milk powder हमने डाल दिया है और इसे मैंने अच्छे से मिक्स भी कर दिया है। आपको इसमें अभी लम्स दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन हमें इसे इतना पकाना है एंड तक कि इसके जो लम्स हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। वैसे तो आप कोशिश करें कि शुरू से ही आप इसे अच्छे से मिक्स करें ताकि लम्स ना पड़े, कम पड़े लम्स। फिर हम इसमें चीनी डाल देंगे। जैसे ही milk powder अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो आप इसमें Sugar डाल दें एक cup. मैंने यहाँ पे एक cup चीनी डाली है। अगर आप कम डालना चाहते हैं, ज़्यादा डालना चाहते हैं तो अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो चीनी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें। जैसे ही आप चीनी डालेंगे तो वापस से हल्का सा ये और गीला हो जाएगा, पर आप लगातार चलाते रहें।
और ये सारा प्रोसेस हमें लो फ्लेम पे ही करना है। इस मिठाई को पकाते वक्त गैस को आपको लो ही रखना है। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि जो इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम थिक नहीं हो जाती। तो आप इसे लगातार चलाते रहें और इसे थिक कर लें। ये प्रोसेस करने में आपको टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा, लेकिन ये मिठाई जब बन के आप खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगी। तो आप देख सकते हैं अभी ये थिक हो गया है काफ़ी हद तक। तो मैं इसे लगातार चला रही हूँ और गैस को लो ही रखा है। हाई या मीडियम बिल्कुल ना रखें, गैस को लो ही रखें और इसे चलाते हुए आपको बिल्कुल ड्राई करना है। इस तरह से थिक बना लेना है। आप देख सकते हैं ये पैन भी छोड़ रहा है और आप इसमें देख ही सकते हैं कोई लम्स भी नहीं दिखाई दे रहा है इसमें और ये अच्छे से स्मूथ भी हो गया है। और आपने इसमें एक चीज़ देखी होगी कि इसका कलर एकदम अच्छे से बना हुआ है, इसलिए मैंने इसे लो फ्लेम पे ही पकाया है। आप भी लो फ्लेम पे ही पकाएं और इसकी जो एक कंसिस्टेंसी है ना, इस तरह की आ जानी चाहिए। आप देख सकते हैं ये इसकी फाइनल कंसिस्टेंसी है, एकदम थिक हो गया है, हार्ड भी हो गया है थोड़ा सा। मतलब मैं जब मैं इसमें स्पून को इस तरह से चला रही हूँ तो मुझे प्रेशर के साथ चलाना पड़ रहा है, ये हार्ड हो गया है। तो ये इसका साइन है कि ये जो हमारा मिक्सचर है वो तैयार हो गया है मिठाई जमाने के लिए। तो यहाँ पे इसे हम सीधा मिठाई जमाएंगे, रखें ना इसको, सीधा इसकी हम मिठाई जमाएंगे। तो गैस को ऑफ कर दें। मिठाई जमाने के लिए मेरे पास ये मोल्ड है तो मैं इसमें जमा रही हूँ। आप चाहे तो नॉर्मल थाली ले सकते हैं। इसमें हम घी डाल देंगे, एक छोटा चम्मच घी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे ताकि हमारी जो मिठाई है ये चिकनाहट रहेगी तो आसानी से निकल जाएगी। तो मोल्ड या थाली जो भी लें आप, उसे ग्रीस पहले कर लें। तो अच्छे से ग्रीस मैंने इसे कर दिया है। अब हम इसमें ये barfi का मिक्सचर डाल देंगे। आप देख सकते हैं ये अच्छे से बिल्कुल थिक है और एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी का है, यानी आप इसे जो शेप देंगे ये इजीली हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से ये किसी भी चीज़ पे चिपकेगा नहीं। जब ये इस तरह का हो जाएगा तभी आपको जमाना है। और मैंने इसे सेट भी कर दिया है। सेट करने के बाद हम इस पे ये कटे हुए बादाम डाल देंगे तो ये दिखने में अच्छे लगेंगे। तो garnish कर दें इसे अपने पसंद के ड्राई फ्रूट डाल के। तो मैंने यहाँ पे बादाम डाले हैं, साथ ही मैंने इसमें पिस्ता डाला है। तो इस तरह से बारीक काट के आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं इसके ऊपर। आप चाहें तो मिक्सचर में भी डाल सकते हैं, जब हम इसे पका रहे थे एंड में डालें। मैंने इसमें कोई फ्लेवर नहीं दिया है, यानी मैंने इसमें कोई इलायची वगैरह कुछ नहीं डाली है क्योंकि मुझे इसका नेचुरल फ्लेवर पसंद है। आप चाहें तो इसमें केवड़ा वाटर या फिर इलायची पाउडर डाल सकते हैं अपनी पसंद का फ्लेवर देने के लिए। तो ड्राई फ्रूट लगाने के बाद इसे इस तरह से प्रेस कर दें ताकि ये सेट हो जाए इसके ऊपर। और इसे हम फ्रिज में रखेंगे दो से तीन घंटे। आप चाहें तो बाहर भी छोड़ सकते हैं, थोड़ा और ज़्यादा छोड़ना पड़ेगा फिर, लेकिन अगर आप इसे फ्रिज में रखेंगे तो दो से तीन घंटे में ये अच्छे से सेट हो जाएगी। हमारी barfi यहाँ पे सेट हो गई है, मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे, तो आप अपने पसंद के पीसेस में कट कर लें। मैं इसे थोड़ा लंबे पीसेस में कट कर रही हूँ, आप चाहें तो स्क्वायर पीसेस कट कर सकते हैं इसके। ये देखिए नाइफ़ पे भी नहीं चिपक रही है बिल्कुल, और हमारी ये जो barfi है काफ़ी अच्छे से जमी है।
इस barfi की ख़ास बात ये भी है कि ये बिल्कुल ड्राई नहीं लगती है। जब आप इसे खाएंगे तो बहुत ही माउथ मेल्टिंग सी लगती है, ये एकदम मेल्ट हो जाती है मुंह में जाते ही। ये देखिए, मैंने इसको पीसेस में काटने के बाद बाहर निकाल लिया है और हमारी जो ये मिठाई है या barfi है वो दिखने में ही काफ़ी अच्छी लग रही है। तो है ना ये barfi की recipe एकदम सुपर इजी। तो आप भी इसे इसी तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और channel सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।